हेलो जाएन नमस्कार राधिरादे मैं रोहताब सभी का एक वाद फिर से हार देख स्वागत करता हूं टार्गेट सेमिश्टर पर सात्यों जो हमारी सारती सीरी चल रहे है बी ये के लिए उसमें मैंने आपको यूनिट वन और यूनिट टू कम्प्लीट करा दिये यूनिट लग्री जिसमें चल रही है जिसका आज ये तीसरा वीडियो है है आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे न्यूनिटिक पिरियड के वारे में इससे पहले हम पढ़ चुके हैं पहले लेथिक और मीजोलिथिक है अब मैं आपको समझाता हूं जब्सक्राइब नियो का मतलब होता है नया नियो नियो लेलतिक का मतलब होता है पत्थर ठIES टोन तो नियो इस्टनद में हम बात करेंगे और स्वारे यह last stage है किसस्की corpse on age की ठीक है तो यह आगえ तो होगा ह्किर्द से पहलं हम पढ़े पहलो एक तो यह आखरी एज़ नियु लटुक किसके इस्टोन एज़ की तो पास्चाहर काल की यह आखरी एज है नियू लिटिक पीरियोड इच शिगनी फैक्एंट फोर मेगा लिटिक आर्टिक्टेक्टर तो मेगा लिटिक मतलब होता है कि जो माइक्रो से बड़े होंगे मेगा मतलब मेगालिटिक अड़ी टेक्चर के लिए फैमस है यह इसने अग्री कलच्छर प्रक्टिस को थे पहले लेतिक में हमने देखा कि कोई सेफ नहीं था लेकिन जब मिजोलितिक में आये तो थोड़ा सा सेफ बनाया उन लोग ने चीज़ों को अच्छे तरीक से प्रॉपर डंक से बनाना चलू किया लेकिन जब नियू लितिक कल्चर आया यानि कि ना पाशाड का लाया तब नो लोंगर डेब डिपेंडेंट इसमें देखा हमने कि जो लोग है वो नो लोंगर डिपेंडेंट मतलब ज्यादा लंब में तक समय तक डिपेंडेंट नहीं रहेंगे इंटर लीड और नेचर बट आई है डिश्ट वट है इस्टार्टेट टू एक्सप्रोई नेचर फिरिंट उपिक्स को देखेंगी निनकिन पाषार का जिो कल्चर ता उसको देखेंगे तो अग्रिट कुगा करता था मिलता है यूंको रिकूली संग का देखने को मिलता है यहां पर जो एग्रिकलल चेर एरिया से होँंपर खेतीवारी करने लगे लोग को पस् alumन एनियंक डॉमेस्टिकेशन होने लगा साथ में एक वैल्ड सेटल्ड लाइफ जीने लगे ठीक है यह चीज़ समझ आ गयो बहुत अगला पॉइंट देखेंगे कि इन्डिकेर दा ट्रांस्वर्मेशन आफ सोसाइटी नहीं हम देखेंगे कि इसमें नियुलितिक कल्चर में हमको सतल्दाफॉर्य चैंज सब्स्क्राइब है कि जैसे कि जो लोग है उनके रहने का तरीका है रहने हандव्यकी का तरीका रह चीजह को देखने का तरीका चैंजा नजे भी आटे तो और इसका जब गयादर करेंगे economy to the food producing यानिक जिंचियों से कम मतलब जैसे फसल बगएरा हुआने लगे यानिक फूर्ट प्रोडिस्ट प्रेड्यूसिंग मतलब की जो चीजे खाने खाद दियो हुआ करती तो उनको जब उगाने लगे तो फिर क्या हुआ कि इस से economy भी ब देखेंगे तो में को सारी चीजे पता चली अब हम देखेंगे टूल्स को तूल्स मतलब की किस प्रकार की हथ्यारों का प्रयूग होता था किसे काफी हपी कफी अलग् तरीक पूल्स यानि की चम्कील जो पॉलिष्ट कर देते ते मतलब इक दो फार्पनेज बनाई जाती थी एक चीज़ों को फ्रस्कूबर पॉलिस हो जाती थी तो टूल्स एंड एक्सिस एक्स मतलब होता है कुलहारी ऑफ्टन कॉल दा ये बन गया अब इसको न्यूलिटिक में दूसरा देखेंगे टूल्स एपियर्स मोर रिफाइन देन दा क्रूड फ्लैक इस टॉर्ण आफ देखेंगे यानि कि पहले लिटिक एज मैं कूट फ्लैग यानि कि मतलब एक सीप साइज नहीं हुआ करता था कैसा भी पतल लिए उसको हत्यार माल लेते लेकिन न्यू लिटिक एज में क्या दे यानिक निवलिक कल्चर में ने देखा कि यह वह वीपन्स यह वह वह और यूज कर रहा है जो वह द्डियों के मन वह करते तो तो समको तीन चर्चिया पता चला टूल्स के वारे अब देखेंगे लिविंग लिविंग अलोग कैसा रहन सेन का तरीका तो लिविंग जीवन देखेंगे कैसे रहते ते यह लोग ठीक है आई यह यह तो हमने देखा दा इंटर्डूसिंग ऑफ डॉमेस्टी के डॉमेस्टी केशन अफ प्लांट एंड अनिमल्स लीड टू प्रडूसिंग अफ लार्ज क्वैंटिटी अफ ग्रेंट अनिमल फूड तो हमने देखा कि इनके चैन रहने का तरीका कहता था कि यह डॉमेस्टी केशन करने लगी किसका पस्वों का करने लगे अग्रिकल्चर होगाने लगे इसमें इनका लार्ज एमांट में यह ग्रेंस होगाने लगे एनिमल्स फूर अगाने लगे यह चीज़े देख लेना दूसरा है दफूर देड्डों शैट टूँ श्रो एन्फ वोट्री मेंकिंग इमर्च्ट श्मोल्स पृट्री मेकिंग इम मिर्च्ट चैन हिसे पुछन औरजह को सुफित इतने हेमे तो यह नंकोडिश कोलने लगे टेजा सप्टमें में इल्स के पृटे में नदॉग को आप लोग चाए व away from case and this house well word यानि कि लोगो ने क्या किया नियो लेटे केज में न पाशर काल में क्या हुआ साती हो जो केपस में रा करते हैं तो गुफा में रा करते हैं तो वहां से निकल कर उन्हों बाहर अपने रहने के लिए निवास इश्थान बनाने लगे अपने लिए छोटे-छोटे मिट्टियों के घर या मतफूस जो घास फूस होता है उसको लगा कर घर बनाने लगे तो यह चीज़ बता हैंगे लार्ज बिलेज़ डेपलोब अंड परिमानेंट रेशिडेन्स यानिप धीर धीरे एक करके दो करके फिरेख चोटार अब यहां बने हैं तो हमने देखा कि कुछ घर ऐसे गोलाई में बने हुए दिखाई देते हैं कुछ रेक्टेंगुलर से यानि आयताकार में दिखाई देते हैं तो इस प्रकार हमको पता चलता और जो घर बने होते हैं वो मिट्टी को थे क्योंकि हमें एवीडान्स मिल रहे हैं वो मड़ वगयरा के मिल रहे हैं अगला पॉइंट देखिए हाउस की बारे में दा पीपल्स ओफ आम मेहर घर यानि कि आपसे पूछा जाता है मेहर घर में जो मिली है लिब इन वर्ड ब्रिक्स हाउस जयर्म रोग मिट्टी की वण कि इटो के घर में रहा करते थे बियालिंग होती ती रिपूर्ट फूदॉदा वोज्रोहम हमको बुर्जोहम से पता चलता है कि पिडवेलिंग हुआ करती थी नियॉजतिक साइट ऐसनी काकाशमिर कास्मीर में जो नियॉजतिक साइट पाई कि पहली बार हमने पोईटेस को देखा फस्ट इपीड इन्स नियो लिते के जन्नब पाशाद काल हमने पहली बार में पोईट chị को देखा आप पुघित का यूच कैसा करेंगे साथव अना जोगरा कट्टा करने के लिए पोईट्रिस का यूज होता होगा उनमें अनाज रखा करते होंगे खाना बनाने के लिए पोईट्रिस का यूज हुआ करता होगा ये सब्दे को हमारी के वाल कलपनाएं हो सकती है हम के वाल सोच सकते हैं ये चीज़ों के बारे में क्योंकि अरेंज फोर ड्रिंकिंग वाटर एंड इट फे फिनिश्ट प्रोड़क्त ये सारी चीज़ें पोईट्रिस के लिए हो गया मतलब कि जो हमने पोईट्रिस देकिवन पर कुछ ग्रे यानि कि हरे रंग से या मतलब भूरे रंग कि सफेद होती थी या कुछ पर कोई ब्लैक तो यह कुछ कलरों के बारें बताया गया तो आप लोग देख लेंगे इसके बाद हम आर्किटेक्चर की बात करें कि कैसे कैस पाये जाते थे नियू लेटिक एज में तो सातियों देखो अर्किटेक्चर की बात करते हैं देखिए इस इस सिगनी फाइंगा अर्गिटेक्टर मैं आपको पहले बता दो यह मेगा लिटिक आर्गिटेक्चर के लिए होती है इसके बाद हम दूसरे पॉइंट पाजैसे जाएंगे मेगालितिक means होता है लार्ज इस्टोन यानि मेगालितिक का मतला होता है लार्ज इस्टोन जानी कि बड़े पत्थर बड़े पत्थरों को प्रियोगों अन्ग जेनल दो वर्ड यूज्ट फूर टूरी फूर्ड एनी हूप लूण और असेंबल इस्ट्रक्चर और अब इस्टोन बॉल्ट तो यह मेगा लिट के वारे मापको चीजिए बताई गए है समझ जाओ गया आप लोग लारज इस्टोन के जो ती पो गया कम्यूनिटी लाइफ के बात करें आद आप यू कम्यूनिटी लाइफ कैसी वा करती थी की लोग कैसे रा करते थे तो फर्दा दा शर्पला सूर प्रोड़क्ट एक प्रोड़क्ट वाज बन आफ दा मैं फेक्टर टू मैं फेक्टर फोर डेवलोमेटिंग अर्डी अर्वन कल्चर एंडेटर कॉंस्टेक्ट तो उसके बाद माद लाइफ हुगा करती थी कॉमन राइट वहां पर लोगों को मिला करते आप साथ यो कुछ हमसे पूछी आते कि इंडिया के अंदर नियू लेते के नप पाशाड काल का वी कल्चर है वह इंडिया के अंदर आप लोग समझाएं इंडिया के अंदर हम लोग जैसे समझाएं गे तो हमने यहां पर कुछ एक टेबल बनाई है आप लोगों के लिए देखिए अगर हम इस पॉइंट में जाएंगे जैसे रीजन कौन कौन सी जगह थी इंपोडेंट प्लेस के बारे में बताएंगा और वहां से मिले हुए क्या कैरेक्टर इस्टिक है यानि क्या क्या चीज़ है पाईगे तो जैसे देखिए रीजन में लोग आएंगे तो न नौर्थ वेस्टर हम को दिखाई देता है मेहरगड इंदा काची प्लेंस काची प्लेंस हमको मेहरगड की जगह मिलती है ठीक है कि लीगुल मुहमद इन क्विता वाली राना यह सारी चीज़ वाकी जगहों के नाम में फिर यहाँ पर हम देखेंगे इस वन अप दे अर्लि रिजन है पागिस्तान एन अफगानिस्तान का तो यह आप लोग बता देंगे अगले में जैसी हम जाएंगे नौर्थ न रीजन जो कासमीर वाला उसमें जाएंगे तो आप अभी बुर्ज हम जो जगह पढ़ती है कासमीर के अंदर पढ़ती है तो बुर्ज हम गुफक्रा रिव्वार्ट इंड कनिसपूर तो दा न्यू लितिक कल्चर ऑफ कास्मीर रिजन वाच्परियरी विदा हर अब पर इभार में आप लोग देखेंगे के यहां पर कुछ चोपली मंडो यह बहुत अच्छा पॉइंट है यहां पर इम्पोटेंट एक्जिवेटेव साइट्स है बहुत साई जैसे कि महर गढड है चोपली मंडो तो यह बेलन रिवर बेलन रिवर बैली है यूपी महाँ वहाँ पर मिलता है नियू लिटिक ठीक है नियू लिटिक अकुपिशन यहाँ पर बहुत सारी पता चलता हमको गंगा रिवर वैली के वाइक किनारे पर यहाँ आपके पूरा यहाँ तक दिया हुआ एक पर मैं आपको और समझागे तो जो बच्चे हुए तो मेड़ में देखेंगे गंगा वैली रीजन में तो यहाँ पर चेरांद आएगा फिर चेरांद के बार में आप लोग चेरांद देख लेंगा और जो घागरा डिस्टिक अगला पॉइंट लोग देखेंगे सेंटल इस्ट में तो यहाँ पर सेंटल इस्ट में साथ यह वह आपका कौन कौन साथ है तो शंकर जंग है ठीक है याँ फिर कुछ ही है तो यहाँ पर हमको क्या मिलता है इस कल्चर तो शोज़ाइटी नियुलिटिक कॉंप्लेक्स इस् होते हैं अगला पॉइंट आता नौर्थ इस्टन तो यह सारे आप लोग पढ़ लेंगे यहां पर जो कुछ अगर आपको कुछ चीजह याद रहें तो रीजन याद रखना साथ में आपके साइट क्या है और आपको पता ज्यादा तर्जब नियुलिटिक शीज में क्या हो जरूरी है साथ यो फिर इसके बाता साथ वाली साइड आपको बहुत याद रखनी है फिर मैं आपको एक छोटा सा मैप देखा देता हूं जो नियुलिटिक कल्चर के हम लोगा ने यूज किया था देखो जैसे दो बुर्ज हों यह दिख रहा यहां पर चीरांद है ठीक है जो पॉइंट वच्छेंगे हम लोग कल पढ़ेंगे बागी आज के लिए इस वीडियो में नियुलितिक कल्चर होता आपका ख़ती तो फॉसल और्गनाज़ेशन के वारे में अगर आपको पढ़ना है तो सोचल नोर्गनाज़ेशन को बारे मुनों साथ यहां पर बताया ह for understanding the social organization नियुलितिक पीपल्स इस वहरी लिमिटेड तो यह चीह हम ने यह समझा दिया आपको ट्रैप्स लेवल सोसल और्गनाइजेशन यह आप लोग देख लेंगे तो हमने पढ़ लिया पहलो लितिक नियुलितिक मीजोलितिक अब बचाई चालकुलितिक तो अब हम कर दो रहर को उत्म थेञा और्गनाइण देख लेएंगे पाईजाओ से फिन म शर्केल शेय़ हम लितिक अिधनी रहर काहब दातिक नियुलितिक फेनले एक है।